ये दोनों में डिफरेंस है, तो इसको आपने माइंड में रखना है। उसके बाद है इक्विवेलेंट रेगुलर Expression। इक्विवेलेंट क्या होगी? आप कह सकते हैं two regular expression are said to be equivalent. कब इक्विवेलेंट होंगे? If they generate same language, ठीक है, कि दो रेगुलर Expression है और वो इक्विवेलेंट कब है? जब वो जनरेट कर रहे हो सेम लैंग्वेज को, ठीक है। यहाँ पे एक एग्जांपल दे रहा है, फॉर एग्जांपल कहते हैं R one equal to A B का स्टैरिक और then A A plus B B, या फिर आप इस तरह लिख सकते हैं ए प्लस बी का asterisk A A plus और यूज कर रहे हैं, ए प्लस बी का स्टैरिक बी बी। तो इट्स मीन कि आपके पास जो भी इनका आपकी सब स्ट्रिंग जनरेट होंगी इनका क्या आएगा, सेम ही आपके पास लैंग्वेज जनरेट होगी, ठीक है। देन आप कहेंगे, uh, टू लैंग्वेज आर इक्विवेलेंट, ठीक है, two regular expression are said to be equivalent if they generate same language. अगर ये सेम लैंग्वेज को जनरेट करते हैं इट्स मीन आपके पास जो रेगुलर Expression होंगी वो क्या होंगी, इक्विवेलेंट होंगी, ठीक है। उसके बाद आपके पास आर, अब एग्जांपल बता रहा है, ठीक है, कि आपने प्लस कैसे करना है, कंकैटिनेट कैसे करना है, क्लोजर कैसे लेना है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। प्लस होगा तो आपने जस्ट प्लस का सैंपल, इट्स मीन यूनियन आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। कंकैटिनेशन का मतलब है आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखें ए बी को मल्टी, अ, कंकैटिनेट कर रहे हैं, ठीक है, अ, ये तीन टाइप ए आ जाएगा, फिर आपके पास ए ए बी आ जाएगा अगर इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसकी बारी है बी बी ए आ जाएगा, ठीक है, फिर बी बी तीन टाइम बी आ जाएगा। तो इस तरह आप कंकैटिनेट कर सकते हैं, ठीक है। ये क्लोजर होगा जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद है रेगुलर लैंग्वेज। अब कल भी हमने पढ़ा था लैंग्वेज रेगुलर कब होगी, ठीक है, जब वो रेगुलर Expression जनरेट कर रही होगी, ठीक है। A language generate any regular expression, कोई भी लैंग्वेज है जो कि जनरेट करती है रेगुलर Expression, तो उसको हम कह सकते हैं रेगुलर लैंग्वेज। अगर कोई भी लैंग्वेज जो कि रेगुलर Expression को जनरेट नहीं करती, हम कहेंगे वो रेगुलर लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। It is to be noted that हमने पढ़ा था R one R two are regular expression, ठीक है, corresponding to the language L one and L two. Then the language generate, ठीक है, आपके पास हमने रेगुलर, अ, जो Expression की, अ, जो डेफिनेशन थी उसमें पढ़ा था, ठीक है, R one R two regular expression है, अगर हम उनका यूनियन लें तो भी रेगुलर Expression रहेगा, अगर हम उनको कंकैटिनेट करें तो भी वो रेगुलर Expression होगा। आर वन का R one plus R two, यहाँ पे क्या किया हमने यूनियन ले लिया, यहाँ पे कंकैटिनेट कर लिया तो भी रेगुलर Expression होगी। आर टू आर वन, अ, ये मैटर नहीं करता, आर वन का क्लोजर ले ले, आर टू का क्लोजर ले ले, तो भी ये क्या होंगे आपके पास रेगुलर लैंग्वेज ही। ठीक है। उसके बाद वही एग्जांपल दे रहा है कि आर वन है, आ, इसको हम अगर प्लस करते हैं तो हम इस तरह भी, आ, आ, रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। इनका मतलब क्या है, कंकैटिनेशन, इसका क्या मतलब है, क्लोजर, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वही एग्जांपल्स दे रहा है, ठीक है, प्लस और कंकैटिनेट करके बता रहा है, ठीक है, वही चीज़ें जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं।
अब उसके बाद है all finite language are regular. जितनी भी फाइनाइट लैंग्वेज हैं वो क्या है, रेगुलर है। Consider equal to A B of strings of starting with A, ठीक है, then language is equal to A A A B may be express the regular expression. अब यहाँ पे वो कंडीशन बता रहा है कि आपने एक स्ट्रिंग जनरेट करनी है जिसकी लेंथ क्या हो, टू हो, टू से कम ना हो, ना टू से कम हो ना टू से ज्यादा हो, ठीक है। दोबारा देखें, define the language L define over, जो कि आप अल्फाबेट से डिफाइन कर रहे हैं, of string of length two starting with A, but उसकी कंडीशन ये है कि स्टार्ट विद ए होना चाहिए, बी से स्टार्ट भी ना हो, ए से स्टार्ट हो, बट लेंथ भी इवन हो, टू होनी चाहिए, टू से ज्यादा ना हो। Then आपके पास जो सब स्ट्रिंग जनरेट हो सकती हैं वो क्या हो सकती हैं, यहाँ से ए ए हो सकता है या क्या हो सकता है, ए बी हो सकता है, ठीक है। May be express by regular expression. अब इसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं या रेगुलर Expression हम कैसे लिखेंगे, जस्ट आपने क्या करना है और लगा देना है, जितनी भी पॉसिबिलिटीज होंगी या जितनी भी सब स्ट्रिंग्स होंगी उनको आप प्लस से, ठीक है, डिफाइन कर सकते हैं, ए ए और ए बी। तो आपकी ये कंडीशन क्या होगी, ट्रू होगी कि अब आपके पास स्टार्ट भी ए से हो रहा है और आपके पास लेंथ भी क्या है, टू है, इसके अलावा आप कहीं जा ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये आप इस तरह डिफाइन कर सकते हैं। अब इसी तरह आप लोगों को एक और एग्जांपल दे रहा है, ठीक है। It may be noted that language contain even thousand word, its R E may be express by placing plus, ठीक है। आपके पास थाउजेंड वर्ड्स हों तो भी हम उनको उनकी रेगुलर Expression जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं। कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, प्लस को यूज करते हुए बिटवीन ऑल वर्ड, ठीक है। Here the special structure of R E is not important, ठीक है। स्पेशल स्ट्रक्चर नहीं है, आप जैसे मर्जी पहले लिखना चाहें या बाद में लिखना चाहें सब स्ट्रिंग्स को तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक लैंग्वेज दे दी है, यहाँ पे क्या कर रहा है, तीन टाइम ए है, ए ए बी है, ए बी ए है, अब सो ऑन, ठीक है। अब आपके पास टोटल नंबर ऑफ जो सब स्ट्रिंग्स हैं वो क्या है, एट हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखें, इसकी अगर हम रेगुलर Expression लिखना चाहें तो हम इस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं इनको, ठीक है। प्लस हमने सिंबल पुट कर लिया, जो कि इक्विवेलेंट किसके होगा, A plus B, A plus B, A plus B. अब फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं ए लेता हूँ, यहाँ से लेता हूँ, इनको कंकैटिनेट करता हूँ, तो मेरे पास क्या बन रहा है, थ्री टाइम ए आ रहा है, ठीक है। फिर मैं ये करता हूँ, यहाँ से ए ले लेता हूँ, यहाँ से ए ले लेता हूँ, यहाँ से मैं बी ले लेता हूँ, ये मेरे पास सब सब स्ट्रिंग जनरेट हो रही है। तो इस तरह आप लोगों के पास टोटल जो सब स्ट्रिंग्स जनरेट होंगी, आपके पास वो टोटल सब स्ट्रिंग्स कितनी होंगी, वो एट होंगी। तो इस तरह आप लोग रेगुलर एक्सप्रेशंस को जनरेट कर सकते हैं, जो कि हम ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हैं।
उसके बाद है आप लोगों के पास फाइनाइट ऑटोमेटा। अब फाइनाइट ऑटोमेटा है क्या, क्यों यूज करते हैं? अब बता रहा है it is another method for define language. हमने लैंग्वेज के बारे में पढ़ा था कि हम लैंग्वेज को डिफरेंट वे से डिफाइन कर सकते हैं, वो वन बाय वन हम लोग देख। अब ये क्या है, it is a graphical method, ठीक है। ये क्या है, बेसिकली एक ग्राफिकल मेथड है। Automata are used to recognise patterns, ठीक है, पैटर्न को रिकॉग्नाइज करने के लिए ये यूज होता है। अब ये क्या करता है, it take string of symbol as input and change it state accordingly. When the desired symbol is found then transitions occur. अब यहाँ पे बेसिकली आप लोगों के पास कुछ रूल्स हैं फाइनाइट ऑटोमेटा को डिफाइन करने के। यहाँ पे आप लोगों को ये देखा जाता है बेसिकली फाइनाइट ऑटोमेटा आप लोगों का लेक्सिकल एनालाइजर में यूज होता है, कंपाइलर में। अब कंपाइलर में लेक्सिकल एनालाइजर क्या होता है हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बेसिकली आप स्ट्रिंग्स देते हैं तो वो क्या करता है,
सर आपकी आवाज़ नहीं आ रही, कट गई आपकी आवाज़।
सर आपकी आवाज़ कट गई है।
ठीक है जी बच्चा जी,
सर आप सर कट गई थी।
आपकी आवाज़ नहीं है।
आवाज नहीं आ रही आप लोगों को?
सर अब आ रही है, पहले कट गई थी सर आपकी आवाज़।
सर रिपीट कर दें।
अच्छा कट गई थी मेरा ख्याल
रिपीट कर देगा।
नेटवर्क में। फाइनाइट ऑटोमेटा, फाइनाइट ऑटोमेटा को रिपीट कर दो,
जी सर, जी सर।
मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। अभी मैंने कंप्लीट नहीं किया, वैसे मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। बच्चा जो फाइनाइट ऑटोमेटा है ये भी क्या है, लैंग्वेज को डिफाइन करने का एक मेथड है। हमने पढ़ा था लैंग्वेज को हम डिफरेंट वे से डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये भी क्या है, लैंग्वेज को डिफाइन करने का एक मेथड है। ये ग्राफिकल मेथड है। अब इसमें होता क्या है, finite automata are use to recognise patterns, pattern को रिकॉग्नाइज करने के लिए यूज करते हैं। बेसिकली ये हमारे पास लेक्सिकल एनालाइजर में यूज होता है। कंपाइलर कंस्ट्रक्शन में आपके पास लेक्सिकल एनालाइजर होगा, वहां पे यूज होता है। लेक्सिकल एनालाइजर बेसिकली करता क्या है, वो स्ट्रिंग लेता है, उनको टोकनाइज करता है और वन बाय वन करेक्टर्स को चेक करता है और ये देखता है कि वो आया कि उन रूल्स के मुताबिक हैं या नहीं है, होंगे तो ठीक है, अदरवाइज रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
तो अब वहाँ यहाँ पे यही बात बता रहा है it take strings of symbols अब ये क्या करता है? स्ट्रिंग्स ऑफ़ सिंबल को लेता है एज अ इनपुट और चेंज इट्स स्टेट अकॉर्डिंगली और उसके मुताबिक स्टेट्स को चेंज करता है। वो कैसे करता है? अभी आप लोगों को समझ आ जाएगा। When the desired symbol is found अगर वो फाउंड हो सकता है then transition occur then transition occur होगी अदरवाइज़ क्या होगी? अकर नहीं होगी। वो कैसे होगी? अभी क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। At the time of transition automata can either move to next state or stay in the same state ठीक है? आपके पास जो होगा ट्रांजिशंस के time automata can either move या तो वो मूव कर रहा होगा टू द नेक्स्ट स्टेट या वो उसी स्टेट पे रहेगा। वो कैसे रहेगा? अभी क्लियर हो जाएगा सब कुछ, अभी एग्जांपल हम देखेंगे। Finite automata have two states एक आपके पास एक्सेप्टिंग स्टेट होती है, एक रिजेक्टिंग स्टेट होती है। अगर आप एक्सेप्टिंग स्टेट पे पहुँच जाते हैं तो आप कहेंगे कि ये स्ट्रिंग जो है, ये एफ़ ए एक्सेप्ट कर रहा है। अगर आप एक्सेप्टिंग स्टेट पे नहीं पहुँचते तो आप कहेंगे कि आपकी ये एफ़ ए जो है, इस जो स्ट्रिंग्स है, इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। ठीक है, वो कैसे नहीं कर रहा, वो अभी तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएँगी। When the input string is processed successfully and the automata reach its final state, then it will be accepted. ठीक है, अगर आप फाइनल स्टेट पे पहुँच जाते हैं तो इट्स मीन वो स्ट्रिंग जो है आपकी एक्सेप्ट हो चुकी है। अगर नहीं पहुँचते इट्स मीन कि आपके पास जो है, आप जो है फाइनल स्टेट पे नहीं पहुँचे और वो आपकी जो सब स्ट्रिंग है या स्ट्रिंग है, वो आपका एफ़ ए एक्सेप्ट नहीं करता। अब इस पे कुछ चीज़ें हैं जो कि आपने माइंड में रखनी है एफ़ ए को ड्रा करने से पहले। <clears throat> F finite automata is a collection of ठीक है फाइनाइट नंबर ऑफ़ स्टेट्स होंगी, उसमें जस्ट एक इनिशियल स्टेट होगी, ठीक है। आपके पास फाइनाइट नंबर ऑफ़ स्टेट्स हो सकती हैं, बट जो इनिशियल स्टेट है जहाँ से आपने स्टार्ट करना है वो सिर्फ़ एक होगी, वो सिर्फ़ क्या होगी, एक होगी। Some may be none final state, कुछ फाइनल स्टेट हो भी सकती हैं एक या एक से ज्यादा, या ऐसी पॉसिबिलिटी भी हो सकती है कि फाइनल स्टेट ना हो। वो कैसे ना हो, अभी एग्जांपल में हर एक चीज क्लियर हो जाएगी। जस्ट आपने यही माइंड में रखना है कि आपके पास फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेट होंगी, इनफाइनाइट नहीं हो सकती। इनिशियल स्टेट एक ही होगी, फाइनल स्टेट एक भी हो सकती है, एक से ज्यादा भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती। उसके बाद सेकंड पॉइंट ये है finite set of input letter, और finite set of input letter होंगे from which input string are formed, ठीक है, जिससे आप लोग क्या करेंगे, इनपुट स्ट्रिंग जो आप लोगों की लेटर होंगे जिससे आप उन स्ट्रिंग्स को फॉलो करते हुए आप मूव करेंगे। फाइनाइट सेट ऑफ ट्रांजिशंस, और आपके पास फाइनाइट सेट ऑफ ट्रांजिशंस होंगी फॉर ईच स्टेट, ठीक है, हर स्टेट के लिए आप लोगों के पास फाइनाइट सेट ऑफ ट्रांजिशंस होगी for each state and for each input letter there is a transition showing how to move from one state to, ठीक है, कि आप ये देखेंगे कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में आपने कैसे मूव करना है। अब यहाँ पे वही चीज़ बता रहे हैं कि फाइनाइट सेट ऑफ स्टेट्स हैं, finite set of input symbols होंगे, इनफाइनाइट नहीं हो सकते, इनिशियल स्टेट होगी, ठीक है, और फाइनल स्टेट को आप इस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ट्रांजिशंस होंगी, the rules which specify how to move on the next state, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों को वो सैंपल्स बता रहा है। इनिशियल स्टेट को हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं या कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं फाइनाइट ऑटोमेटा में। आपके पास दो पॉसिबिलिटीज हैं, आप ये मेथड भी यूज कर सकते हैं और ये मेथड भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप बेशक जो है स्टेट में आप जो माइनस यूज कर लें, इट्स मीन आपकी क्या है, ये इनिशियल स्टेट है, या आप इस तरह एरो से रिप्रेजेंट कर लें, इट्स मीन आप लोगों के पास क्या है, ये इनिशियल स्टेट है, ठीक है। डिफरेंट वे से रिप्रेजेंट किया जाता है, इट्स अप टू यू, आप जो मर्जी यूज करना चाहें। उसके बाद है नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट, ये आपकी नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट है। इट्स मीन कि आप इनपुट को रीड कर रहे हैं स्ट्रिंग्स को, बट आप फाइनल स्टेट पे नहीं पहुंचते, ठीक है, आप किसी और स्टेट पे पहुंच जाते हैं। इट्स मीन कि वो नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट है और आपका जो स्ट्रिंग है वो रिजेक्ट हो चुकी है और जो आपका एफ ए है वो बेसिकली उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, ठीक है। Non accepting state are the state at which if input strings end, आपकी इनपुट स्ट्रिंग एंड हो जाती हैं, the input is considered to be rejected, ठीक है, इनपुट स्ट्रिंग आपकी एंड हो चुकी है बट आप लोग फाइनल स्टेट पे नहीं पहुंचे, इट्स मीन आप रिजेक्ट हो चुके हैं। आपको इन स्ट्रिंग्स दी हुई हैं और आपने वन बाय वन उन स्ट्रिंग्स को फॉलो करना है और आपने उनको फॉलो करते हुए आपने फाइनल स्टेज तक पहुंचना है। अगर नहीं पहुंचते इट्स मीन आप रिजेक्ट हो चुके हैं। एक और बात, आपके पास जो भी स्ट्रिंग्स होगी, आपके पास जो भी स्टेट होगी, उस स्टेट से फॉर एग्जांपल ए को मैं रीड कर रहा हूं तो ए को एक दफा ही रीड कर सकता हूं, ए को ए से ज्यादा टाइम रीड नहीं कर सकता। फॉर एग्जांपल मेरे पास एक स्टेट है, यहां से मैं ए को रीड करते हुए नेक्स्ट स्टेट पे जा रहा हूं। अब ऐसा नहीं है कि दूसरी ट्रांजिशन आप बना लें जिससे फिर एक को रीड करने, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप एक स्टेट से जस्ट एक ही इनपुट सिंबल को लेके नेक्स्ट स्टेट पे जाएंगे, ठीक है, बार बार आप लेके नहीं जा सकते सेम इनपुट लेटर को। अब वो कैसे होगा वो अभी हर एक चीज क्लियर हो जाएगी। उसके बाद एक्सेप्टिंग स्टेट, एक्सेप्टिंग स्टेट को आप दो वे से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या तो इस तरह रिप्रेजेंट कर लें या प्लस यूज कर लें उसमें। तो इट्स मीन आपकी एक्सेप्टिंग स्टेट है, आप जो है फाइनल स्टेट पे पहुंच चुके हैं। अगर आप फाइनल स्टेट पे पहुंच जाते हैं इट्स मीन कि आपकी जो एफ ए है वो उस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट कर रहा है। उसके बाद है ट्रैप स्टेट। ट्रैप स्टेट का मतलब है कि लूप, अगर आप लोगों की लूप जो है फॉर एग्जांपल आपकी जो स्ट्रिंग थी आपने उसको फॉलो करते हुए आप फाइनल स्टेट पे पहुँच चुके हैं, उसके बाद लूप चल रही है बट आप खड़े फाइनल स्टेट पे हैं, तो इट्स मीन ये एक्सेप्टिंग है। बट आपके पास ऐसी पॉसिबिलिटी आ जाती है कि आपकी स्ट्रिंग्स खत्म हो जाती हैं और देन आप जो है रिजेक्टिंग ट्रैप स्टेट पे हैं, बट वहाँ पे फिर लूप चल रही है, आप ए रीड कर रहे हैं, बी रीड कर रहे हैं, आप कहीं मूव ही नहीं कर पा रहे, आप उसी स्टेट पे खड़े हैं, ठीक है, वो फाइनल स्टेट नहीं है, ठीक है। तो ये क्या होगी बेसिकली आप लोगों की ट्रैप स्टेट्स हैं, ये दो हैं, एक्सेप्टिंग भी आ जाती है और रिजेक्टिंग भी आ जाती है। ये अभी हम लोग तमाम चीज़ें देखते हैं, ठीक है। For some language a machine can be determine if string is valid or invalid in early stage and after which no symbol has any effect on the result, such state is known as trap state, ठीक है। मतलब ये है कि आप स्टेट पे पहुँच जाते हैं बट आपके इनपुट जो वो है उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा, ठीक है। तो देन आप कहेंगे वो ट्रैप स्टेटमेंट है, वो फाइनल भी हो सकती है, रिजेक्टिंग भी हो सकती है, वो कैसे है अभी हम लोग देखते हैं। अब ट्रांजिशन को कैसे शो करेंगे? ट्रांजिशंस को हम इस तरह रिप्रेजेंट करेंगे एरो से, ठीक है। एक ट्रांजिशन से हम दूसरी ट्रांजिशन की तरफ मूव कर रहे हैं। अब वन बाय वन, बल्कि अभी इसकी टाइप्स हैं, फिर एग्जांपल आएँगी इसकी। अब एफए की दो टाइप्स हैं, एफए की एक है डीएफए और एक है एनएफए। अब दोनों में फर्क क्या है? अब यहाँ पे बता रहे हैं FA refer to deterministic finite automata, ठीक है। DFA refer to uniqueness of the computation. If the DFA the machine goes to one state only for a particular input character, DFA does not accept null, uh, null move. अच्छा, डीएफए में एक तो आपके पास नल स्टेट नहीं आ सकती, ठीक है। डीएफए आपका नल स्टेट एक्सेप्ट नहीं करेगा, ना ही यहाँ पे जो है आप लोगों के पास लैम्डा आएगा, ठीक है। इट्स मीन वही नल ही है। और यहाँ से आप लोग जब मूव कर रहे होंगे, the machine goes to one state, ठीक है, only for particular input character. सिर्फ अभी मैंने बताया था कि आपके पास डीएफए में क्या होगा कि जस्ट एक जो है स्पेसिफिक लेटर ही हम रीड कर सकते हैं। अगर ए, ए को रीड कर रहे हैं तो दोबारा ऐसा नहीं हो सकता कि दोबारा उसी स्टेट से आप जो है नेक्स्ट ए को रीड करके दूसरी स्टेट पे जाएं, ऐसा नहीं होगा। सिर्फ एक आपके पास जो लेटर होगा या करेक्टर होगा उसको रीड करते हुए आप नेक्स्ट स्टेट पे जा सकते हैं, उसी को सेम इनपुट को दोबारा किसी और स्टेट पे लेके नहीं जा सकते। वो अभी तमाम चीज़ें आप लोगों के एग्जाम्पल में हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। और एनएफए में क्या है कि आप लोगों के पास जो है एक से ज़्यादा इनिशियल भी हो सकती हैं और यहाँ पे नल मूव्स भी कर सकते हैं। नल आपके पास आएगा, लैम्डा आएगा, ठीक है। NFA stand for non deterministic finite automata.
It is used to transmit any number of state for particular input. It can accept the null moves. यहाँ पे नल आप लोगों की मूव्स हो सकती हैं, ठीक है, बट डीएफए में नहीं हो सकता। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं डीएफए और एनएफए से रेलिवेंट। अब यहाँ पे बता रहे हैं एवरी डीएफए इज एनएफए। आपका डीएफए एनएफए हो सकता है बट एनएफए डीएफए नहीं हो सकता, ठीक है। एनएफए डीएफए कैसे नहीं हो सकता? क्योंकि यहाँ पे आपके पास नल को आप लोग को फॉलो करते हुए नेक्स्ट स्टेट पे मूव कर सकते हैं, बट यहाँ पे नल नहीं आता। बट डीएफए आपका एनएफए होगा, बट एनएफए क्या होगा, डीएफए नहीं होगा। There can be multiple final state in both NFA and DFA. आपके पास दोनों के पास फाइनल स्टेट मल्टीपल हो सकती हैं। DFA is used in lexical analyzer in the compiler, जो अभी मैं बता रहा था। NFA is more of theoretical concept, ये एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, कंसेप्ट है, बट इसका भी uh, जो आप लोगों के पास कंपाइलर कंस्ट्रक्शन है ये यूज होता है। वो कैसे होगा अभी वन बाय वन आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों को एक एग्जांपल दी हुई है, अभी सिंपल एग्जांपल्स हैं, देन आपके पास थोड़ी सी कम्प्लेक्स एग्जांपल्स आएंगी, वो हम वन बाय वन देखेंगे। आज के लेक्चर में जस्ट एक सिंपल सी एग्जांपल है। अब यहाँ पे आपको एक अल्फाबेट दिया हुआ है और कुछ स्टेट्स दी हुई हैं, एक्स, वाई और जेड। अब यहाँ पे आपको डिफाइन कर रहा है कि एक्स एक इनिशियल स्टेट है और जेड क्या है, एक फाइनल स्टेट है, ठीक है। एक्स जो है आपके पास इनिशियल स्टेट है और जेड फाइनल स्टेट है, ठीक है। और जो वाई है ये एक नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ट्रांजिशन खुद दे रहा है, ये आपको अभी खुद दे रहा है, ठीक है। ये सिंपल जस्ट समझने के लिए आपको बताया हुआ है। अब ट्रांजिशन बता रहा है कि हमने स्टेट एक्स से ए को रीड करना है और जा कहाँ पे रहे हैं, जेड पे जा रहे हैं। एक्स से ए को रीड किया, जा कहाँ रहे हैं, जेड पे। एक्स से बी को रीड किया, जा कहाँ रहे हैं, वाई पे। वाई से ए को रीड करें या बी को रीड करें, अब वाई पे जा रहे हैं। जेड से ए को रीड करें या बी को रीड करें, अब जेड पे जा रहे हैं। अब इसको यहाँ पे ट्रांजिशन टेबल के थ्रू इसने रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब यहाँ पे एक्स आपकी क्या थी, इनिशियल स्टेट थी, आपने ओल्ड स्टेट लिख लिया, न्यू स्टेट लिख लिया, रीडिंग ए और रीडिंग बी, ठीक है। अब यहाँ पे आपने इनिशियल स्टेट को लिख लिया और इनिशियल स्टेट के साथ हमने पढ़ा था कि आपके पास आप माइनस जो है यूज कर सकते हैं, फिर वाई और जेड। अब आपने यहाँ पे इनको देखना है, एक्स से ए को रीड कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, जेड पे। एक्स से आपने ए को रीड किया और जा कहाँ रहे हैं, जेड पे। आपने ट्रांजिशन टेबल की फॉर्म में आपने यहाँ पे लिख दिया। फिर आप कहते हैं एक्स से बी को रीड किया, जा कहाँ रहे हैं, वाई पे। एक्स से बी को रीड किया, कहाँ जा रहे हैं, वाई पे।
फिर उसके बाद क्या था, आपने y से a को रीड किया, y से a रीड करें या b रीड करें, y पे ही जा रहे हैं। Y से आप a रीड कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, y पे जा रहे हैं। Y से b को रीड कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, y पे जा रहे हैं। इसी तरह z से a को रीड कर रहे हैं या b को रीड कर रहे हैं, z पे ही जा रहे हैं, ठीक है। Z आपकी क्या है, फाइनल स्टेट है, इसलिए हमने क्या किया, z के साथ प्लस का सिंबल यूज कर लिया, ठीक है। हमने पढ़ा था इनिशियल के साथ आपके पास ये आएगा और जो फाइनल स्टेट होगी वहां पे आप प्लस यूज कर सकते हैं। अब आपने क्या किया, z से a को रीड किया, z पे खड़े हैं, और z से b को रीड किया, z पे ही खड़े हैं। अब आपने एफ ए का एक जो है ग्राफ बनाना है। अब इसको फॉलो करते हुए आपके पास x क्या है, इनिशियल स्टेट है। जी बच्चा,
हाँ सर ये कैसे पता चलेगा कि हम किसको रीड कर किस पे जाना है हमने?
जी अजीम बच्चा, अभी आपको सिंपल चीजें दी हुई हैं, जब आपके पास कॉम्प्लेक्स आएंगी फिर वो एक अलग चीज है।
ये कैसे डिफाइन हम एक्स रीड कर रहे हैं।
अब यहाँ पे उसने ये चीज दी हुई है, ये चीज दी हुई है आपको, आपको ये तमाम चीजें दी हुई है उसने, आगे समझ,
ठीक है सर।
ठीक है। अभी अभी इनिशियल स्टेट पे जस्ट समझाने के लिए आपको बता रहा है, आपको ये तमाम चीजें उसने दी हुई हैं, ठीक है। आपको ये स्टेट दी हुई है, ट्रांजिशन दी हुई है, सिर्फ सिंपल। अभी नेक्स्ट थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, वो थोड़ा अलग होगा, ठीक है। यहाँ पे जस्ट आपको बेसिक लेवल पे जो है एक समझाने के लिए उसने ये तमाम चीजें बताई हुई हैं कि हो कैसे रही हैं। इसको फॉलो करते हुए आपने ये ट्रांजिशन टेबल तो बना लेंगे ना, ठीक है।
ठीक है sir.
आपने ये चीजें दी हुई हैं, आपको ये टेबल बना लिया। अब इस टेबल के थ्रू आपने एफ ए का वो ग्राफ बनाना है। आपने पढ़ा था एफ ए एक ग्राफिकल मॉडल है। अब आपने स्टेट को इस तरह टेबल की फॉर्म में ट्रांजिशन टेबल कहा जाता है इसको, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, ट्रांजिशन टेबल। ट्रांजिशन टेबल की फॉर्म में आपने लिख लिया। अब इसने आपने इसको फॉलो करते हुए ग्राफ बनाना है। अब आपके पास एक्स क्या है, इनिशियल स्टेट है, ठीक है। हमने पढ़ा था एक्स को जो इनिशियल स्टेट होगी उसको इस तरह रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। फिर आपके पास क्या है, ये y है। Y आपकी क्या है, नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट है। Y की आपकी नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट है, आपने ये लिख लिया। अभी ट्रांजिशन को छोड़े। फिर आपके पास Z क्या है, फाइनल स्टेट है, आपने यहाँ पे Z को भी रिप्रेजेंट कर लिया। ये तीन स्टेट्स लिख ली आपने। अब देखें
Yes sir.
X से आपने A को रीड किया, कहां जा रहे हैं, Z पे। यहां पे देखें X से A को रीड किया, कहां जा रहे हैं, फाइनल स्टेट पे, ऐसा ही है, ठीक है। उसके बाद इनिशियल स्टेट से B को रीड कर रहे हैं तो कहां जा रहे हैं, Y पे, ठीक है।
Yes sir.
B को रीड कर रहे हैं Y पे। अभी हमने पढ़ा था कि आपके पास ऐसा नहीं हो सकता, फॉर एग्जांपल मैं यहां से X से A को रीड करते हुए Z पे जा रहा हूं, अब ऐसा नहीं हो सकता कि आप X से दोबारा A को रीड करें और Y पे जाएं, ये पॉसिबिलिटी नहीं होगी आपके पास, ठीक है। वो वही बता रहा था कि आपके पास एक स्टेट से आप सिर्फ एक ही इनपुट लेटर को रीड करते हुए नेक्स्ट स्टेट पे जा सकते हैं, ठीक है। कि आप यहाँ पे ए को लेके जा रहे हैं तो यहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता दोबारा ए को रीड करके आप बी दूसरी स्टेट पे जाएँ, ठीक है। तो उसके कहने का मकसद ये था। अच्छा, उसके बाद क्या है, वाई से आपने ए को रीड किया, वाई पे खड़े, वाई से बी को रीड किया, वाई पे खड़े। इट्स मीन कि यहाँ पे आप इस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वाई से ए को रीड किया तो बी, ठीक है, ए, फिर वाई से ए को रीड किया, बी को रीड किया, दोबारा वाई पे आ रहे हैं। तो आप यहाँ पे ए कॉमा बी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जब एक से ज्यादा जो आपके पास जो है लेटर्स को रीड कर रहे हो तो आप कोमा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कॉमा का क्या मतलब है, प्लस, और कॉमा का क्या मतलब है, और, ठीक है। और इसी तरह आप नेक्स्ट स्टेट थी, Z से A को रीड किया, Z पे जा रहे हैं, Z से B को रीड किया, दोबारा कहाँ जा रहे हैं, Z पे, ठीक है। देखें Z से A को रीड किया, कहाँ जा रहे हैं, Z पे, Z से B को रीड किया, दोबारा कहाँ जा रहे हैं, Z पे। तो इसका मतलब क्या है, कॉमा का मतलब है प्लस। अब ये बेसिकली क्या है, ट्रैप स्टेट्स हैं, हमने पढ़ा था ना ट्रैप स्टेट, एक फाइनल स्टेट होगी और एक आ, जो है आपके पास जो है एक्सेप्टिंग स्टेट नहीं होगी, ठीक है, रिजेक्टिंग स्टेट होगी। अब यहाँ पे आपने ट्रांजिशन ग्राफ बन गया, बना लिया। अब इसकी रेगुलर एक्सप्रेशंस कैसे होगी, आपने रेगुलर एक्सप्रेशन अगर बनानी है तो आपने ये देखना है कि आपने कौन से लेटर को फॉलो करते हुए फाइनल स्टेट पे मूव कर रहे हैं। आपने इस चीज को नहीं देखना, ठीक है, इस इस चीज को नहीं देखना, ठीक है। अब देखें आपके पास फॉर एग्जांपल आपके पास ए, आपके पास पहले क्या आ गया, ए आ गया, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब यहाँ पे देखें, ठीक है, आपने ए को रीड किया, फाइनल स्टेट पे पहुंच गए। फिर हमने कहा था बेशक ए है बी है वो मैटर नहीं करता क्योंकि आप फाइनल स्टेट पे ही खड़े रहेंगे, आप कहीं और मूव नहीं कर सकते। अब यहाँ पे ए कॉमा बी का क्या मतलब है, प्लस, इसका मतलब है लूप चल रही है, इसका क्या मतलब है, लूप, ठीक है। इसका मतलब है लैम्डा भी आ सकता है, कोई मसला नहीं, ठीक है, ए एक दफा भी आ सकता है, बी दो दफा भी आ सकता है, ठीक है, मल्टीपल सबस्ट्रिंग्स भी आ सकती हैं। बट आपके पास स्टार्टिंग आपने ए से किया और एंड जो मर्जी हो, ए जितनी दफा है, बी जितनी दफा है, तो अब आपने रेगुलर एक्सप्रेशन डिफाइन करनी है। इसकी आप कैसे करेंगे, आपके पास ए, ठीक है, फिर आप लिखेंगे ए प्लस बी का होल का क्या लिखेंगे, स्टेरिक या क्लोजर। अब इसकी रेगुलर एक्सप्रेशन क्या होगी, ये, ठीक है, ए ए प्लस बी का होल का क्या होगा, क्लोजर आपने ले लिया। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपके पास क्या आया, जीरो, ठीक है। अब देखिए जीरो इट्स मीन लैम्डा आएगा आपके पास ए, ठीक है, ए पे आप क्या कर रहे हैं, फाइनल स्टेट पे जा रहे हैं, इट्स मीन कि आपकी जो स्ट्रिंग है वो एक्सेप्ट हो रही है। फिर उसके बाद फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन आ जाता है। अब आपके पास है ए ए कॉम्बिनेशन, ए ए भी बन सकता है, ए बी भी बन सकता है। अब देखें यहाँ पे देखें आपने ए को रीड किया, फॉर एग्जांपल ए ए आ रहा है, दोबारा ए आ गया, फाइनल पे खड़े हैं, ए को रीड किया, दोबारा बी आ गया, ए के बाद आप फाइनल स्टेट पे खड़े हैं, ठीक है। इसी तरह आपके पास फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे स्टेरिक टू है, ठीक है, यहाँ पे टू आ गया, पहले जीरो था फिर वन आया, अब टू आ गया।
अब यहाँ पे जब टू होगा पावर तो it's mean आपके पास फोर पॉसिबल जो है स्ट्रिंग्स बन सकती हैं। यहाँ पे या तो ए ए बनेगा ए बी बनेगा, ठीक है, या बी बी बनेगा, या बी ए बनेगा। फॉर एग्जाम्पल फिर आपके पास आता है दो दफ़ा ए आता है। अब इस ए को कंकैटिनेट करेंगे मतलब थ्री टाइम आपके पास ए आ जाएगा। अब यहाँ पे देखें आपने क्या किया, ए को रेड किया, फाइनल स्टेट पे चले गए, आपका बाकी कंसर्न नहीं है, जो मर्जी आप फाइनल स्टेट पे तो खड़े हैं। अब दो दफ़ा ए आए, ए एक दफ़ा रेड कर लिया, फिर दो दफ़ा रेड कर लिया, आप फाइनल स्टेट पे खड़े हैं। इसी तरह आपके पास क्या आता है, फॉर एग्जाम्पल ए और यहाँ पे बी भी आता है, ए बी बी। अब यहाँ पे देखें आप ए को रीड कर रहे हैं, फाइनल स्टेट पे जा रहे हैं, फिर बी बी जितने मर्जी आए आपके पास फाइनल स्टेट पे खड़े हैं। तो इस तरह आपने क्या करना है, ये एक जो है एफ ए को ड्रा करना है, ठीक है, आपने डायग्राम ड्रा करनी है, आपको ये स्टेटमेंट्स दी होंगी और आपने क्या करना होगा, इसको ड्रा करना होगा। I hope कि आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। अब आपके पास ये टास्क है, अब अब भी बैठ के आपने क्या करना है, इस टास्क को आ, आप लोग करें, ठीक है, इसको देखें कैसे आएगा, ठीक है, इसको अपने आ, वो कॉपी ओपन करें और वहाँ पे इस चीज़ को ड्रा करें, ठीक है, अभी भी बैठ के ड्रा करें, शाबाश।